जी उसन साने 15 यूनिटा है क्लास एट ची इंग्लिश जो पंज चार जेके यूनिट सेन वे पान कम्पीट करे चुका आई हूं कम्पीट होने जा वीडियो चैनल जी प्ले लिस्ट में मुझूदन अगर ता निससे चाहिए उता होता नशी सग होता चैनल ते फस्ट राइम मचयोता था सब्सक्राइब चैनल के लाजमी कजो अगर ता सब्सक्राइब ने करना था जैने को निव वीडियो अपलोट नहीं नोटिफिकेशन तांट को नहीं दो, तांखा विडियो मिस थी विदा, ठेक हाने पंज यूनिट ये तरफ हलों था, यूनिट पंज यो जो को नालो आ है हुआ है हुमिनिजम, यनि इनसान दोस्ती, अचाहन जी जेका टेक्स्ट आ है उन्हों के पांट सेंदा सी, हर इदी जी जिन्दगी के कहां ठायो, या इदी जी जिन्दगी के कहां बनायो, अब्दल सतार इदी, the angel of mercy as people called him, यनि अब्दल सतार इदी, जेंखे माहूं रह्मत यो फरिश्टो सरी नवा, started his humanitarian work in 1951 by establishing a very small dispensary in मिठादर कराची, पाकस्तान, उन्हें पें जी इंसानी खिदमत जो कम मिठादर कराची में एक तमाम नंडडी, dispensary या दवा खनूं कायम करना सा शुरू कयो, मिठादर कराची जो इलाइक हुआ है dispensary या नंडडी, dispensary जे कहुने है जेकर पांड़ा नंडड़ा हुँ सिंधी में, from this humble beginning, in मेमूली शुरुआचसा, है single-handedly, हैन अकेले सर, single-handedly मना अकेले सर, went on to create पाकस्तान's largest directable organization, हैन अकेले सर पाकस्तान जो सबखां वडो खेराती इदारों कायम करे वरता हुआ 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 हु सब्सक्ता है टोडेशन हम सब्सक्राणा जो सजो, जो को दारोमा दारो हो, हो खांग जिन दनत ते हो manipulash today the şif actually implores more than 7000 people, मना अज जगा इदी田 वांडेशन आहा उनमें तक्रीबन सत्ताजार का वदीक मानू कम था कन बोथ पेड एंड वालिन्टरी वर्कर्स अनमें बनी किसमे जा मानू मना एक राजे के पगार थे कम कन था या रजा करना तो थे कम कन था जे के माफ़जों को कुन था वटन तो मेनेज इस हुज नेटवर्क जो वड़ो जो को जारा जो को नेटवर का वो हला एंजिला इन पाकस्तान पाकस्तान में it operates about 15-hundred ambulances मना पाकस्तान में यह जगाईदी स फांडेशन है तकपिन पंध्ना सो ambulances जगें होए हलाई थी, that offer a 24-hour service जगे चोवय कलाग खजमत service दियन थी, from more than 350 ed centers तक्रीबन 500 टेसो खाम थरीक जगेदी जा मरकजन उतांक यह इडिशनली उनका लवा, दियर आर मोर देन 17 इधी होम्स, 17 वधीक जगवाय सोनन जा, इधी होम्स नेन तन्जीम जा, इधी फांडेशन जा, एंड 330 वेलफेर सेंटर्स अक्रॉस पाकस्तान, इसा जे पाकस्तान में तक्रिबन टेसो टी है, अवामी भलाई जा, मरकजन, जे प्रोवाइड शेल्टर फार एन एस्टीमिटेट 85,000 पीपल, ये सेंटर जेकें तक्रिबन 85,000 मानन खे अजूम होया कन था, इंक्लूडिंग सेनियर सेटिजन्स जे में जेके पोड़ा मानन होन ये नि जेके वड़ा शेहरी नुवे शामिलाई, इस्पेशल चिल्डर एन खास बार है, जिनके पार मज़ूर बार प्चुमता नुवे शामिलाई, निडी चिल्रेन, जरूरतमन बार जेके गरी बार नुवे शामिलाई, इंफेंट्स, नंजरा जावल बार एंड बेवी जे नंधा बार शामिलाई, इंडे आपरेट फूड किचिन्स, अहीं वे खादे जा, जिके मरकज नुवे पहलाईं था, क्लीनिक्स, इस्पतान नुवे पहलाईं था, एंड रिहबिलिटेशन सेंटर्स फार ड्रग एडिक्ट्स, एंड दे मेंटली इल, इन अश्या देयादियां जहनी मजूर्चिन माहन उन जी फलाई जा मरकज भलाईं था, रिहबिलिटेशन सेंटर्स मनाँ फलाई जा मरकज मनां जिते, जहके mentally ill होंदान जहके जहनी तोर ते मानु साइकोन होंदान या जहके को नशो इस्तमाल के अंदर होंदान उनने के छड़े होंदवा तो वापस होए जोकवा पांजी असली हालत में 30 सगन पंज़े पांखे तबदील करे सगन सेट करे सगन उनने के रियाबिलिटेशन सेंट अनिमल शेल्टर चेके ऑपरेट करन था इदी फांडेशन वाउनन में जानवरान के पजोर नोविंदवा हो हाने यो सजो जो को पांजो पेराग्राफ हो उनमें सजी जेका इदी फांडेशन आ है उन्जे बारे में पाने के इंफरमेशन ने नी वही शुरूआ रहा रहा इदी जेका लाइफ है इदी जो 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 को पांडेशन था अगर टेक्स्ट वधी थी तो पांड कोशिश कहन दा थी तो अंजला भी वालग सांडेशन वीडियो तुरू लें दी नहीं थी इदी वास बान इन अर्ली 1928 इन बंतवा गुजरात बिर्टिश इंडिया इन इदी जो को सौनी सो अठावी जी शुरूआत में बंतवा गुजरात बरतानवी इंडिया में जाओ बिर्टिश इंडिया मना तदे इंडिया थे बिर्टिश यो रूलो His father, Haji Abdul Shakur, worked as a dry fruit commission agent in Bombay. इन जो जो को पी हो, Haji Abdul Shakur हो वो बंबई में, खुश्क में वे जो commission agent तोर कम कन दो. Since his father was mostly away from home, जिन जो पी जो को वो अक्सर करे घरकां परे रंद हो, He was mainly brought up by his mother, who according to Idii had a great influence on his life. हमें जो पी जिन तेख जड़ातर घर कांपरे नगरे तो उन जो करे जुड़ार नाफ हिए TLOO वादो जब आशूरो मना अब जी चोव ど लाइसा है असर हो Father Haji R.A. was a simple, content and patient person who did not believe in surpluses and even disapproved of having extra food at home. यह नहीं खुशी है सान जो को आसो याद कन्द हो तहने जो जो को डाड़ो हो Haji R.A. वो एक रो साथ हो, मुतमन, जो को सबर का अंदर शक्स हो, जो को फजुलियात में यकीन को रखन्द हो. इजाफी शेन में जो को यकीन को रखन्द हो. इतरे कदर, जो घर में इजाफी खादो जाने सीनों तो उन्हें पना पसंद करन्द हो. तो बबाद घर में जो को आस होता है इतरो खादो ना ठायो, जो तो इस्तमाल करो था, खाऊ था, उतरो ठायो. Moreover, he had a repetition in the community for resolving conflicts and settling disputes. उन्हें का सवाए जेके ही community में या जेको उते बरादर वी उन्हें में ही मशूर हो, जगड़ा हल करन में ही तक्रार ने बेरन में, उन्हें करें भी मशूर हो, बरादर वी community उन्हें में. Thinking back, अब्द सत्तार एदी once said about his father, यन्हें को यूँ वक्त याद करने माजीत नजर हो, जन्हें अब्द सत्तार एदी है कि दफ़े पेंजे पी जे बारे में चायो, My father had very high moral standards for himself, यन्हें मुझे पी पंजला एला अखला की महार मुकरर कहा हुआ। To him, हैने ज़े मताबक, simplicity was the only tolerable way of life, सादगी मुनासब जन्द की गुजारा जो वाहिद तरीक हो। When we migrated to Pakistan, जडें आसा पाकस्तान तरफ हजरत कही, we got into serious financial trouble, तर आसा घणें जेके मवाशी मसला वाउना जो शकार थी यासी। However, he never complained, मना तडें पे इन्हें का शकायत ने कही। And throughout these times, आई उन्हें सजे वक्त में, he was never dishonest in his business। And in the past, despite the fact that life in Pakistan was very difficult at that time, मना उन्हें हकीकत जे बावजूत पाकस्तान मना वक्त जन्द की गुजारन तमाम मश्कुल भी, My father was a truly optimistic person and always had a positive attitude. मन जो पी हकीकी पुरूमीद शक्स हो, हम्मेशा उन्हें मसबत रवय हुए उन्द हो, Positive Attitude हुए Optimistic मना पुरूमीद शक्स, Why do pessimistic have a göra, When does he i waste fromическая? When he is like, When he does bad energy, I believe only heart, And by optimistic person already mentioned under attack than覺, When he does quake in consigo with evidence you, अच्छा हाने वरी पान जो कुण जो बेब पिशे जा है उनके डिसूंस इन बंतवा अब्द सत्तारीजी वाज नौन अमंग इस फ्रेंड से इज रोटी जो बंतवा जते ही जाओ उनमें अब्द सत्तारीजी पर जोस्तन में जो को रोटी जो करें सुन्जाते हूं जो रोटी जो नाले सा मशूर हो एज इदी एक्सप्लेंड जी इदी वजात कहीता है एवरी ताइम माँ फादर केम बेक फ्रों केम बेक हूम फ्रों वन फिस ट्रिप्स तहर बेरे जडे जडे सन्द स्पीक हैं दो रेतां वापस घर मोटन दो ही शेवड माँ हीड तो मुन जो मथो कोड़े शेंद दो Once when I asked him why he does it, he explained that it is simply the most effective way to curb pride and prevent arrogance It makes you work better because appearance is a distraction It makes you work better, it makes you work better, it makes you work better, it makes you work better because appearance is a distraction डड़ो जब को डीप सेंटेंस आई इंते तहां गोर को जो ते जगा जाहरी शकला और गुम्रा का अंदर हों दिया When you don't think about the way you look जड़ें अमाँ जब को नजर अचो था उनते नथा सोचो You develop humility and truth तहां में आजजी ये सचा ही पैदा थी थी I think it was the best lesson I was ever taught आउं सम्झाओं तो तो वो बहतरीन सबक को जो को मुग करने से खा रहे हो वो एक बहतरीन सबक को जो को मुग करने से खा रहे हो How was the person who apparently met Abdul Sattar Edi the man he became was his mother तने जे शक्स Abdul Sattar Edi के जाहरी तोर ते इंसान बनाय हो जो को वो वासं दस मावी Edi said of his mother that she was a very gentle sensitive and quiet person वासं दस मावी जेन के जो का अबिल Sattar Edi जे को बने हो उनके बनाय हो Edi पंजे माबबाद बुदाय होता हुँ तमाम नरम मजाज एहसास रखंदर नहीं खामोश इंसान भी gentle nerve मजाज sensitive हसास एहीं कामोश मजाज रखंदर sensitive एहसास रखंदर पुदा पुलली केरिंग वेर द ओल्ड हैंडीकेप्ट और मेंटली चैलेंग पीपल वर कंसेंड मना ही खास तरह जो कोई सो ख्यार लखंदर बन जीविंदो जने पुड़न मजूरें जहनी पसमान दा मानन जो सवाल उतें दो इखास ख्याल लखंदो पुलरन मानन जो या मज़ूरन जो आई जहके जहनी तोरते मानू सही कोना दा मानन जो If ever he saw some mean kids making fun of mentally challenge मना हुज जने पुड़न दिसन दो ते के शरारती बार जहके जहनी पसमान दा या mentally challenge His mother always appreciated such acts by saying You have given a voice to those who did not have it तो उनन के आवाज दिनुआ जनके यो आवाज कोने तो उनन के आवाज दिनुआ जनके आवाज कोना है These people are as innocent as babies He manu na dhren baren jya masu main They know nothing of the world उनन के दुनिया जे बारे में का जान कोने वो दुनिया जे बारे में कुद ने था जाना And yet they have to live as adults तरने पुनन के वडन मानन जियां, बालगन मानन जियां अकल मन मानन जियां, जियनों तो पर वे रहनों तो पर According to Abdul Sattar Edi Abdul Sattar Edi Mojib He learned about love and care from his mother She would always distribute cashnets, pistachos, ginger and other food items that her husband sent her from Bombay She would ask young Edi to distribute these packets to families who were less fortunate than they were One other story that Edi liked to share about his mother was about his school days He said that when he was in school His mother used to give him two pesos One to buy something to eat for himself One to buy whatever he was eating for poor boy watching meat अदिडर में आप हमताद के लिए दिए गॉर्म घाज लोग लिए गड़ा रखना जो लिए भी अवर रखना जीने जोड़ नगे लिए खरीद में जोड़ा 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 हुड़ा है पर आप रॉन आयम आप जोड़ा जोड़ा है अकसर करे जनु उनका न बिन पेसें जबारे में पुछन दी भी he confessed, he कबूल कन दो that he had spent both the पेसाs on buying things for himself तहु यो मना कबूल करे बठन दो तहु न बई पेसा पंजे लाज जए बठन दे खच करे शे दिया hearing this, यो बुदी करे she would tell him न उनका बुदायो that he had eaten poor people's money तहना गरीब मानन जब पेसा खाइदायन these poor people were Muslims, this advantage वे जगे गरीब मानन, वे Muslim men Muslim सी मानन, English में, this advantage she told him to fear Allah हने उनका चो तो खुदा खाँ डिज as he never helps those who do not look after the Muslims who do not fulfill हकूक अबाद the rights of other human beings as this was the first period in Islam या जेके हुकूक अलबाद पूरा न थाकन छोता वो Islam में पेनी तर्जी है हुकूक अलबाद मना जेके बीहन मानन जा असांत हकन यह एनका इसलाम में वड़ी तर्जी निला हुकूक अलबाद के इदी also talked of the way his mother ensured that he did not waste his time इदी उना तरीके बाबा तू गुदाईं दू आये जैससने स्मा उना गलख यकीनी बने दू भी तभू पन्य वक्त जायानने प्यो करे शीवड आसक हम तू ब्रिंग राव कॉटन तू दिर हूम हुव ना के कच्चो कपा जब कोई वो घरा आना चावन दी भी she would then clean it and ask him to take it back to the shop in order to earn some money वो ना के साफ कन दी भी एं उना के कुछ पिसा कमाला दुकान दे खपान लाडीन दी भी she was of the view that no one should sit at home idly everyone should work to earn a living हुव ना ख्याल जी हुई तो कोब घर में बांदो ना वे हरके के रोजी कमाला कम करन घुचे idly often fondly recalled that it was his mother who planted the seed of social welfare and charitable work in him she not only nurtured it but taught him how to control his desire for material things and to overcome personal greed idly often said that although his mother's whole life was a struggle idly aksar करे चांदो तो जिन तो जिन तो जिन तो जिन तो जिन समाजी जिगा समूरी हैती हुआ करी जिदो जिदो जद भी she was always positive and kind to others she was the one who taught him love for humanity when he was a child so after her date he decided to dedicate his whole life to the service of humanity onna करे सिंदस मौत बैद है ने पनी समूरी जिन्दगी इंसानी जी खिदमत करना है वकफ करना जो फेसलो करे हुआ after his mother passed away जरेन जी माव गुजार वा इदी बाट एन ओल वेगन ता इदी एक पुराने जो को गाड़ो थिन्दवा दबो थिन्दवा वो नवर्तो with donation from a friend since जोस्त को चंदो दूनू उनमा and converted it into an ambulance अहीं उनके करी ambulance में तब्दील करे चड़ो this was the first ambulance service for the poor people and he called it poor people's van ये गरीब मानन लाए पे नहीं इंबलन सर्वस ही यहीं उनके poor people's van ये नहीं गरीब मानन जी वेन जो नालो दूनू उनू he did not charge for the ambulance service हुन ambulance service लाए पेसा कून वठंदो but when people insisted on paying for it they were told to drop money in the box outside the dispensary soon he was able to increase the reach of his services and because of the ambulance more and more people got to know about these organization and services हुँ जल्दी पें जी service जी पहुच वदायन में कामयाब थी वो ambulance चे करे घन मानन के इदी जी इदारे जी खदमत जी बारे में मालूम थी he even started a funeral service which picked up human bodies found in the sea, in rivers, in gutters or at the roadside he would even pick up these bodies himself when the family members refused to touch them हुँ पान बुवे जिसम खंदो जने खांदान जा भाती बुन का थिलाएंगा इंकार कनावा he would bring these bodies to मिठा दार, wash them and provide a proper burial service ही उनन जिसमन के मिठा दार आएंदो, गुसल लाएंदो जनाजो जो दुरूस रस्मों उता करेंदो According to an observer of the IDI Foundation, the ambulance service and the funeral services provided IDI Foundation an excellent opportunity to glow all over Pakistan since there was not other organization doing this, not even the government An old associate of IDI said about him IDI जे करे पुराने साथ ही मौजब IDI's self transformation was for social mission, not for himself IDI जे जे का खुद तब्दिली पेंजे पान लाकुनी पर एकरे समाजी मकसद जला वी He changed his life style for his mission हने पेंजे मकसद जला पेंजे जिंदगी बदला शडी People do change but mostly for themselves Hence no matter how insurmountable the difficulties and how challenging the times He never lost his positive attitude जे करेंजे पेंजे मसबत जो को रवय वो कुन में जाए हो and confident outlook मना ने करेंजे पेंजे जो रवय वो ही जो का पुरितमाज सक्षित होई Outlook जो कोई वो न न वन जाए Moreover उनका वादी कि he made a commitment to himself that he would never give anybody reason to challenge his integrity or his lifestyle उनका सवान पेंजे पांट सा एद कहो तो हो कहें मानों कि मुकुर हैं दो जोसन सीमान दा रही हैं जिंदगी जे तोड तरीके थे सवाल उथा रहे That he would never spend extra time or money on himself or his family तो उजाफी वक्त यहां पें सो पंजे पांट यहां पंजे खांटां यहां पंजे खांटां ते करेंब खाचना कंदो He had only three pair of clothes and would take a प्रंजा वगा जोड़ावा One pair of plastic chapel, है कड़ी plastic चपल भी वन जना के पकड़ी जना टो पी And he slept on the wooden bench in his dispensary So that people could see how he was living So that people could see how he was living So, Karachi में गजारे वे ओ, 8 July 24 सी वे ते due to kidney failures Gurdun Ji, जिका खराबी भी गुर्दी ने जो को कम करनो चरे जी और उना जे करे The man is gone but the mission will continue His mission was to serve humanity regardless of religion, race and background He adopted a lifestyle that would help him achieve this mission You know, an arrow तर्जे जिन्दगी एक्तियार करे हो Arrow ढंग एक्तियार करे हो Jokonji मकसदी तक्मील में मदद करे It was the simplicity of his life Yeah, जिन्दगी जिन्दगी जिसादगी वी and this human trained vision And you, ansan दोस्त मकसदो Which had been inculcated in him by his parents Jokon में पोखो वे हो पें जे वालदीन जे तर्फा Menni's mother खास करें That made him the Abdul Sataridhi that he became Jain के Abdul Sataridhi बनायो The first common citizen of Pakistan And nearly 70 years of history to receive a state funeral Pakistan जी 70 साला तारिक जो पेरियों आम शेरियों जैंके सरकारी अजासा दफनायों भी हो इससे जी टेक्स्ट भी Abdul Sataridhi जी बारे में Video काफी लेंदी थी हो जो जो टेक्स्ट पे काफी बड़ी भी And in next video में इंशारा जैके जो exercise हैं लेपन करन शरूकन अजी